हाई मेरा नाम है शारिप और आप देख रहे हैं कममाल की गैजेट और आज हम बात करेंगे कौन से हैं वो तॉप 5 मोबाइल फोंस जो आप खरीच सकते हैं अगर आपको गज़ाथे 20,000 या फिर उससे कम पर इनके लिंक नीचे प्रिश्क्रिप्शन में दियेगे हैं सो अगर अगर आप प्लान कर रहे हैं खरीदने का तो हमारे जियेगे लिंक का इस्तमाल करें और अगर आप पहली वार हमारे चैनल के विजिट कर रहे हैं तो कंसरे करिए से सब्स्राइब करने का क्योंकि मैं लेकर करके आतो हूं इसी तरह के टेक रिल्टिट वीडियो हर हफ़ते इस तरह आप नहीं हो सकता आइपोन को यूज करने का इसके इस स्पेसिफिजन की बात करें तो यह आता है पूरिंग के रेटिना डिस्प्ली के साथ में रमस में मिलती है वह 2GB की और इंटर मेमरी जो मिलती है वह 32GB की कैमरा की बात करें यहां पर आपको मिलता है 12MP करिये सिर्फ 1.2MP की बात करें तो इसमें आती है 1624 बिलियम प्रके एक चुपी से बैटरी वेल यह फोन का डिस्प्लेई 4 इंच काया तो 1624 इमेंच की बैटरी वेल मोर दन इनफ तो नहीं किया सकते बर फिर भी इनफ कहां जा सकता है इसको पावर करती है आपल का A9 चिपसेट ज और इसका आपल A9 का पावर्फिल चिपसेट और इसका कैमरा 12MP का यह फेसिंग कैमरा वाके में बहुत कमाल के पिक्स लेता है और बहुत कमाल के वीजियो बनाता है और इसके साइज के कॉम्पैक्ट होना वहले अगर आपको एक छोटा पूंच चाहिए तो इससे अच्छा आप्शन अभी फिलहाल मार्केट में नहीं है जो आपको देता है एक डंदार प्रफॉमेंस और एक अच्छा कैमरा कॉन्स के लिए बात के दो सबसे पहले नूमर पे आता है इसका सेल्पी कैमरा जो के सिर्फ 1.2 मेगापिक्सल अगर आपके लिए नहीं बना है साथे साथ जो आप्टिकल इमेज स्टैगलाइशन भी नहीं दिया गया है तीसे नंबर पे जो आता है वो है इसका जो फिंगर्पिंट स्कैनर दिया गया है वो है बिल्कुल फर्स जनरेशन वाला तो यह थोड़ा कंपरेटिवली बागे फोन के मगाबर थोड़ा स्लो है और शौते नंबर पे जो इसका कॉन है वो है इसकी स्क्रीन रसूलूशन वेल यह फोन फुल एजडी तो दूर की बात है एच्डी भी नहीं है वेल तैस दिसपॉइंग नहीं है तो नंबर पोर में मेरे लिसमें हैं मोटो जीफाइब स्प्लस और जाओमी एमाई एवन वेल दोनों के स्पेसिफिकेशन है वो कोई सिमिलर लेकिन यहां पर चुक्छी मुझे कि एक को नॉमर पूर पर रखना है तो नॉमर पोर में मेरे लिसमें है मोटो जीफाइब स्प्लस प्लस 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 अ को बताब तो बात करते हैं इसकी बच्पेसिजिघ की तो और क्यू मैं इसको न से नहीं है बर इसमें भी आपको मिलता है इसको भी फ्यूचर की कुछ अपडेट्स जरूर मिलेंगे लेकिन जो कि इसको भी आपको मिलती है 4GbT इंटर में भी आपको 64GbT जिसको इन्हांस किया जा सकता है में को दिकाट का स्वाट यहांपर दिया गया है तो LED फ्लैश इसमें आपी काफी मदद करेगा बात करें इसके ब्रैटरी के पैसेटी कि यहाँ पर आपको मिलते है 3000 मिलियम पावर की एक बैटरी इसको बढ़ी तो नहीं कहा जा सकता है बढ़कर भी ठीठाकी कहा जा सकता है और इसको पावर देदी है स्नाप्रेगन 625 का चिपसेट वाल स्नाप्रेगन 625 का चिपसेट जो है वह एक बहुत ही पावरफुल चिपसेट है जो कि आपके डे-टू-डे वर्क और कुछ गेमिंग और इंपर कुछ हाटफूल गेमिंग को भी कर सकता है और इसमें बैट्री शॺ्स बहुत अच्छी देखने को मिलेगा और इसमें आपको मिलता है एंडॉड 7.1 बात करें कर इक प्रोज की तो यह आता है फास चार्टिंग ये है स्प्लैश रिस्टेंट और इसकी जो कैमरा पॉपामेंस है वो भी एमारी एवन के मुकावले में थोड़ी जादा डी सेंट है बात करें अगर इसके कॉंस की तो यह आता है फार्पॉन फारी लगता है यूज़ करने में साथे साथ इसमें NFC का सपोर बीजर्ट है यह जो कि अभी इससे पहले के जंडेरेशन वाले जो फोन आया था था इसमें नहीं मिलता लिकिन चुपी जी फाइप प्लस में दिया था और इस फोन से ओमिट कर दिया गया इस वजह से नहीं होना इसके लिए एक कमी है कॉन है मेरी नजर में अधर में और सम आने वाले टाइम में आपको हर वाल च्जाईए घल इतित इता हैos कांट का सिमिलर है यहां पर आप देख सकते हैं 2 लों के से मिलारीटी से मिलतीween 173 प्म चाल गारए temperature 24GB के इंटरनल मेमरी यह आता है dual camera setup के साथ में तो यहां पर जो यहां पर आपको मिलता है आपको श्याज प्लस ताजड़ा यहां पर मिलते हैं यहां पर में और आपको आपको में पूर्स जरूर है अपने सारा रिमोटली ओपरेटे डिवाइस को कंट्रोल कर से पर जैते की AC और तीवी जो है तो है बाट्री लाइफ आपको बैट्री लाइफ इसने जाए नहीं मिल मुझे लगता है कि फ़ड़ा और बिटर हो सकता था नमबर नमबर दू में हमारे पास है बिल्कुल एक लेटेस्ट इंड्री जो के बिरेसिंट्ली इंडिया में लाउंच हुआ और उसका नाम है के लिए यहां पर आपको मिलता है 4GB कर रहा है 64GB की इंटर्न मेंडरी प्रामे कैमरा जो है वो आपको मिलता है 16MP प्लस 2MP और जो फ्रंट कैमरा उसमें आपको मिलता 13MP प्लस 2MP प्लस 2MP बैटरी के पैसरी जो दी गही है 3340 मिलें पावर की बैचरी और इसको पावर करती है वह हुआवे का अपना प्रोसेसर करीन 659 की बात की जाए तो यह एक हुए लेंट है यहां पर भी आपको मिल जाता है एक डीसेंट प्लस और एक डीसेंट बैकरी प्लस भी और इसमें आपको मिलता है हाईबर सेंट स्लॉट ताइप सी का सपोर्ट भी नहीं है और नहीं लिए फॉन सपोर्ट करता है फास चालिंग विल तैट इससपोइंट बात करिया अंगर इसके आपको मिलता है फाइव इंच की फुलिए डिस्प्ले राम आपको मिलता है 3GB की इंटरल मेमरी जो मिलती है 32GB की कैमरा आपको मिलता है अगर इसके प्रोस की बात की जाए तो वो है इसका कैमरा वेल इसका कैमरा जो है फ्लैक्शिप के टक्कर का सुब 20 जा से कंद की कीमत में फिलाल इससे अच्छा कैमरा आपको नहीं मिलेगा जो इसमें डूल कैमरा का सिट अप भी दिया गया है दूसरे निमर पर बात करें तो वो है इसका ओवराल डिजाइन वेल यह पून दिखने में वागने में बहुत गॉर्जियोस है और अगर आप इसके एक बार देख लें तो यह विल फेल लॉव वेकिट और इसकी ओवराल प्रपोर्मेंट करी 950 के होने के विजए से काफी अच्छी है वेलेवर क्री 950 के बात करें चीए आप इक वेलेटी को समझ सेथे हैं स्नैप्रेकन 820 के शुकि लास्तियर स्नैप्रेकन का फ्लैक्शिप प्रोसेसर था तुस्य तरह से हुआवे करी 950 का लास्ट यह का फ्लैक्शिप प्रोसेसर था इसकी परफॉमेस भी बहुत कमाल की वाउन्स के अगर तो है इसका सिंगल सिम होना उनली और 3GB की राम वेले से ज़ादा कॉंसमें नहीं है और अगर आपका बैठे बीज है और एपिर उससे कम तो मझे लगता आपका सबसे पहले परिफ्रेंस होना जी हुआ वे और बागी के चार डिवाइस भी आपके रिपार्मेंट के हिसाब तो यह हमारे टॉफ 5 पिक्स क्या है आपके टॉफ 5 पिक्स आप अभी नीचे कॉमेंट सेक्शन में जबर बताएए और इंपांचो के लिंक नीचे दिस्क्रिप्शन में दिये गया है तो अगर आप प्लाइन करें यह हमारे चैनल को भी मदद करेगा अगे ग्रोब करने मे तो आज के लिए बस इतना ही है अगर आप वी वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करिए शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ में और सब्सक्राइब करिए हमारी यूट्यूब चैनल को और हम मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में अंतिल दे टेक कियर